Okay, so good evening everyone, good evening. कैसे हो आप लोग, कैसे हो? आज क्या स्टार्ट करना है हमें Evolution. जैसा कि हम लोग अभी स्पेशल क्लासेस में भी हम लोग यही क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो मैंने सोचा क्यों ना बच्चों को Evolution चैप्टर की लाइन टू लाइन वर्कबुक के फॉर्म में करवा दी जाए। ठीक है, तो आज जो हम लोग करने वाले हैं वो Evolution चैप्टर को सिस्टमैटिक तरीके से करेंगे, बिल्कुल सिस्टमैटिक फॉर्म में। So I I really want everyone कि सारे बच्चे बिल्कुल अटेंटिव फॉर्म में, तुमको दो तीन चीजें करनी है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। वो क्या, पहला काम करना है एनसीईआरटी बुक को उठाकर लेकर आओ, जहां पर भी रखी हुई है पूरे घर भर में एनसीईआरटी की बुक तुम्हारे पास होनी चाहिए, फर्स्ट थिंग। और वो ऐसी लाइन जो तुमको ना पता हो, जो तुमने ना सीखी हो या तुमको बिल्कुल कुछ भी नया लगे, तुरंत उसको अंडरलाइन कर लो। तो this will be the method. हम लोग इस तरह से वर्कबुक आज कंप्लीट करने वाले हैं। आज और कल में हम पूरी Evolution को लाइन टू लाइन, जैसे हमने सेल किया था कल, बिल्कुल बिल्कुल वैसा ही हम आज इसको करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले जो बच्चे मुझे जानते हैं वंडरफुल, जो बच्चे मुझे नहीं जानते हैं मैं उनके लिए स्पेशली बता दूं, my name is Anurag Tiwari, आपको Unacademy के प्लस प्लेटफॉर्म पर बायोलॉजी पढ़ाता हूं। और साथ-साथ में Unacademy पर मुझे फॉलो करने के लिए क्या करना होगा तुमको, ये पूरा का पूरा आप सर्च करना चाहो या फिर मुझे मेरे नाम से सर्च करो Unacademy पर, या फिर अगर वेबसाइट पर सर्च करते हो तो तुम ATSir के नाम से मुझे सर्च कर सकते हो। किस नाम से? ATSir के नाम से सर्च कर सकते हो। मेरे बारे में थोड़ी बहुत चीजें तुमको ऑलरेडी पता है, राइट। तो आगे की बात, जो बच्चे मुझसे जुड़ना चाहते हैं, मेरे सारे अपडेट्स उनको डेली बेसिस पर चाहिए बिना किसी कंफ्यूजन के, तो go and join this Telegram channel Unacademy NEET Pro. नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ये ऑलरेडी मेंशन्ड है बच्चों, Unacademy NEET Pro, right, one thing. साथ साथ में तुम्हारे लिए बिल्कुल इंपॉर्टेंट न्यूज, बहुत बहुत जरूरी और जरूरत से भी ज्यादा जरूरी रीजन, 2021 में NEET क्लियर करना मुझे लगता है इस प्लेटफॉर्म के हर एक बच्चे का सपना है, और इस सपने को पूरा करने के लिए Unacademy लेकर आया है पहल। पहल का मतलब समझते हो? पहल का मतलब होता है बच्चों इनिशिएटिव, और उस इनिशिएटिव को किया है हमारे कुछ top educators ने, हमारे कुछ top educators ने, चाहे वो पंकज तलवार सर हों, चाहे वो प्रदीप चित्तौड़ा सर हों, राइट, आशीष दीवान सर हो, आप यूं समझो कोटा के टॉप जो कोचिंग है उसमें भी ये सीनियर फैकल्टीज हुआ करती थी और अभी Unacademy के साथ में है। तो जब आपको कोटा की सारी फेवरेट और top educators आपको जब Unacademy पर मिल रहे हैं, इनफैक्ट Unacademy के top educators के फॉर्म में जो आपको मिल रहे हैं, उन्होंने जब एक बैच स्टार्ट किया तो कुछ तो बात होगी। ये बैच कल से स्टार्ट हो रहा है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ दिसंबर, और ये तुम्हारी, तुम्हारे सपनों के लिए, तुम्हारे, आ, एक ड्रीम के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप रहेगा if you go for this पहल बैच। प्लस Subscription लेना है तुमको, और प्लस Subscription लेने के लिए तुमको करना क्या होगा, सबसे पहला काम, अगर तुम पहली बार आज यूट्यूब पर मेरी क्लासेस को देख रहे हो तो Unacademy learning app play store से डाउनलोड कर लो। इंस्टॉल करने के बाद बच्चों आपको करना क्या है, अपना गोल मैनेज करना है और वहां पर NEET UG select करना है। NEET UG select करने के बाद प्लस प्लेटफॉर्म पर जाएंगे, वहां गेट Subscription पर क्लिक करेंगे और साथ-साथ में आप सिक्स मंथ का एक क्रैश कोर्स ऑप्ट कर सकते हैं। अगर आप इलेवेंथ क्लास के बच्चे हैं तो आपके लिए इस 24 मंथ से बेहतर कुछ भी नहीं है, क्योंकि इसमें आप सिर्फ मंथली 2100, इक्कीस सौ रुपए में आप इंडिया के ऐसे top educators के साथ में, in fact more than 50 educators के साथ में अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रख सकते हैं। फर्स्ट थिंग। सेकंड जो इंपॉर्टेंट चीज है, इसमें तुम फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी सारे टीचर से पढ़ सकते हो, सारे ही टीचर से पढ़ सकते हो। एक अच्छी चीज। हाँ, जैसे ही इस पर कंटिन्यू पर क्लिक करोगे, इससे पहले आपको ये कोड डालना होगा। कोड है ATSir। इस कोड के साथ में अप्लाई जैसे ही करोगे तुमको तुरंत 10% ऑफ मिल जाएगा। तुम्हारी फीस में 10% बच्चों ऑफ मिलेगा। इस ऑफ के साथ में जैसे ही प्रोसीड करोगे तो तुम्हारी 12 ईयर की, 12 मंथ की फीस 34,000 हो जाएगी रादर देन थर्टी सिक्स, 38,000। और सीधे 10% ऑफ के बाद 2 ईयर की फीस ओनली एट 50,000 बच्चों, ओनली एट 50,000। आपके पास Unacademy डिफरेंट क्यों है बताऊं? यहां पर आपको सिर्फ एक टीचर नहीं दे रहे हैं कि आपके पास एक बैच है, मैंने 2000 में कर दिया, 10,000 में कर दिया, 5,000 में कर दिया। यहां पर आपको बेहतरीन टीचर्स मिल रहे हैं। ऑफलाइन को कंपेयर करोगे तो बहुत ही cost, cost effective, pocket friendly. 50,000 में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी आप मंथली इसको डिवाइड करोगे 2100 फॉर 3 सब्जेक्ट। अभी भी टाइम है, अभी भी टाइम है। आप इसको एक से डिवाइड कर लोगे तो 700 रुपीज पर सब्जेक्ट एक पूरे मंथ के लिए। डेली से डिवाइड करोगे तो 20-30 रुपए, 40 रुपए का फर्क होगा। ये आपकी एक बेहतरीन पढ़ाई के लिए ऑप्शंस हैं, that is called as plus Subscription. साथ साथ में इस बच्चों को समझना है, आज जो हम टॉपिक करने वाले हैं that is evolution. Unacademy हमेशा चाहता है कि वो बच्चे जिनको देखो प्लस Subscription उन बच्चों के लिए है जिनके बहुत से डाउट रहते हैं। सर मेरा सारा काम यूट्यूब पर हो जाता है, कोई बात नहीं, वंडरफुल, इनफैक्ट यूट्यूब पर पढ़ाई करो, है ना, जो भी क्वेश्चन प्रैक्टिस होती है उनको करो, और अगर तुम सही डायरेक्शन में जा रहे हो तो तुमको पता होगा। बट ये बिल्कुल वैसा सही है कि गाड़ी चलाना हम ऑनलाइन नहीं सीख सकते, कई बार यूट्यूब से नहीं सीख सकते। वी नीड सम पर्सन जो रेगुलर, रेगुलरली हमें कुछ सिखाए, हमारे साथ बैठे। तो हमारे पास प्लस Subscription है, साथ साथ में आइकॉनिक Subscription है बच्चों। इन दोनों Subscription का अपना बेहतर रोल है आपके सिलेक्शन में। तो जब आप सिस्टमैटिक चलते हो आपके डाउट सॉल्व हो जाते हैं। आप एक वीक बच्चे हो या एक आप ऐसे बच्चे हो कि क्वेरी आई किसी ने सॉल्व नहीं किया तो वो टॉपिक दबा का दबा रह गया, राइट, वहां पर प्लस की जरूरत पड़ती है, ठीक है। टेस्ट सीरीज आपके सिस्टमैटिक आपकी एनालिसिस के साथ में हो रही है, वहां पर प्लस की जरूरत पड़ती है। कोई भी पर्सनल कोच की जरूरत पड़े वहां पर आइकॉनिक की जरूरत पड़ती है। तो these are the few benefits जो Unacademy देती है आपको। बट स्टिल हम आपको सारी चीजें यूट्यूब पर भी कराएंगे बच्चों, सो उसके लिए बिल्कुल ही निश्चिंत रहो, है ना, और चीजों को आगे बढ़ाते हैं। चलो कौन-कौन से बच्चे आ गए हैं, कुछ बहुत बच्चे आ भी गए हैं। चलो वंडरफुल। मेरी वॉइस बिल्कुल ठीक है ना बच्चों? मेरी वॉइस बिल्कुल ठीक है? यस और नो में जल्दी से आंसर दे दो, फिर हम लोग चीजों को स्टार्ट करते हैं Evolution के फॉर्म में। जल्दी से जल्दी, हाँ जी, जल्दी से जल्दी। ओके ठीक है, चलो वंडरफुल। तो चीजों को स्टार्ट करते हैं। Evolution चैप्टर है और काफी अच्छे क्वेश्चंस इससे बनते हैं। फर्स्ट एंड सेकंड, कल की ही तरह हम लोग काफी अच्छे क्वेश्चंस करने वाले हैं और बेहतरीन फॉर्म में करने वाले हैं। Dash is an orderly change from one form to another, इसको हम क्या बोलेंगे? तो एनीथिंग, तो this is called as evolution. तो फर्स्ट के ऑप्शन में क्या होगा? Evolution. Evolution क्या है बच्चों? It is an orderly change, है ना, from one form to another is called as what? Evolution. Word याद रखेंगे। सेकंड क्वेश्चन की बात करें, evolutionary biology. Evolutionary biology is the study of evolutionary history of life form. आपको पूछा evolutionary history of life form किसको बोलते हैं? आंसर में चार पांच चीजें दे दी गई, फाइलोजेनेटिक बायोलॉजी, इवोल्यूशनरी बायोलॉजी, ऐसे करके। आंसर क्या आ जाएगा? Evolutionary biology, right, done. 2 हो गए, इसको लिख लेते हैं 3, क्योंकि हम बात करने वाले हैं ओरिजिन ऑफ लाइफ की। This will be 4, this will be 5, 6, 7 and 8। Let's see कितना कर पाते हो। Question number 3, 4, 5, 6, 7 and 8। जल्दी से बताओ।
कौन सी थियरी है which state that universe originated about dash year ago by a singular huge explosion? क्या बोला? हाँ भाई जल्दी से चैट बॉक्स में, चैट बॉक्स में बच्चों जल्दी से जल्दी, राइट, वंडरफुल। तो इस चीज को हम याद रखेंगे, it is what big bang theory. Big bang, बहुत बड़ा एक्सप्लोजन हुआ। किसने बोला था? एबे ली मार्टे ने बोला ये, है ना, एबे ली मार्टे ने। वंडरफुल, बहुत अच्छे। नेक्स्ट थिंग इंपॉर्टेंट है, कितने सालों पहले हुआ? It is around 20 billion year ago. क्या वर्ड यूज किया बच्चों? 20 billion year ago, very important, बहुत ही ज्यादा जरूरी है ना, सिस्टमैटिक फॉर्म में इसको याद रखेंगे। नेक्स्ट थिंग व्हाट, हाँ ठीक है, perfect, 40 billion year ago. Earth was formed about, कितने सालों पहले अर्थ बनी थी? आपके एनसीईआरटी में वर्ड है 4.5 बिलियन ईयर एगो। क्या वर्ड यूज किया? बिलियन ईयर एगो। आपको मैं आपकी नॉलेज के लिए बता दूं, मैंने अभी स्पेशल क्लासेस में बस यही सब क्वेश्चंस करा रहा था, राइट। सो यहां पर 1 बिलियन का मतलब होता है बच्चों क्या? It is 100 crore, word use किया। और 1 मिलियन का मतलब, please note it down, 1 million का मतलब क्या होता है? 10 लैक्स। वर्ड क्या यूज करें? 10 लैक्स, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। Next question, there was no atmosphere. जब पहली बार अर्थ फॉर्म हुई तो उस टाइम कोई एटमॉस्फेयर नहीं था। तुम्हारी एनसीईआरटी की लाइन टू लाइन रिवाइज करवा रहा हूं, इस बात को बहुत ध्यान से समझना, हर पॉइंट इंपॉर्टेंट है, राइट। तो जब एटमॉस्फेयर नहीं था अर्ली अर्थ में, तो उस टाइम क्या-क्या चीजें हुआ करती थी हमें पता होना चाहिए। हाँ, यहां पर मैंने नहीं लिखा तो इसको 6 लिख देते हैं एक साथ में, 6 और 6। तो यहां पर हमारे पास क्या थे? मीथेन थे, CH4, वाटर वेपर था, मीथेन था, कार्बन डाइऑक्साइड थे और अमोनिया थे। NH4 अमोनिया। बच्चों क्या है? NH4 will be what? Ammonia, very important, wonderful. तो चीजों को आपको याद रखना है सिंपल लैंग्वेज में। Water vapour clear, um, uh, methane, CH4 and ammonia released from molten mass cover the surface. Now UV rays आते हैं ऊपर से, सनलाइट से यूवी रेज, क्योंकि उस टाइम ओजोन जैसा सिस्टम तो बिल्कुल भी नहीं था, राइट। यूवी रेज आते हैं सन से और वो क्या करते हैं वाटर को। तब इसके बाद कुछ बच्चों ने चैट में यहां पर हाइड्रोजन भी लिखा है। अभी शुरुआत में हाइड्रोजन नहीं बना था बच्चों, इसके बाद क्या हुआ, यूवी रेज आती हैं, वाटर को ब्रेक डाउन करती हैं और हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में पहली बार ऑक्सीजन ऐसे बनता है। How oxygen are formed? By breaking down of water through UV rays, it converted into H2 and oxygen, right? In concept को आपको समझना होगा। चलो भाई, अब ये जो ऑक्सीजन बची, आपकी प्रैक्टिस के साथ मैं एनसीईआरटी पढ़ा रहा हूं, क्या मेरे तरीके को समझ पा रहे हो, इस चीजों को ब-, समझ पा रहे हो तुम कि मैं करना क्या चाहता हूं? हर लाइन को डिस्कस कर रहे हैं। लोग बोलते हैं चलो एनसीईआरटी पढ़ेंगे, इससे बेहतर एनसीईआरटी कोई हो ही नहीं सकती, क्योंकि यहां पर हर एनसीईआरटी के पॉइंट को दोबारा से लिखा गया है, हर पॉइंट को, किसी भी पॉइंट को छोड़ा नहीं गया और पॉइंट वाइज लिखा गया, और फिल इन द ब्लैंक से तुमसे प्रैक्टिस भी करवा ले रहा हूं। तो एक साथ दो दो तीन तीन काम हो रहे हैं। Now that oxygen combined with, ये जो ऑक्सीजन है बच्चों, ये किसके साथ में कंबाइंड हो जाएगी? ये जो हमारे पास क्या है, अमोनिया, ये अमोनिया के साथ में कंबाइंड हो गई। This will combined with what, ammonia, और साथ में मिथेन, और ये दोबारा से क्या बनाते हैं, वाटर और CO2। बातें समझ पा रहे हैं? जब पूछा जाए वाटर ब्रेकडाउन होकर क्या बनाता है, बोलोगे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। जब पूछा जाए वाटर बनता कैसे है, with the combination of ammonia methane with what, with what, O2, oxygen के साथ में अमोनिया और मेथेन जुड़ेंगे तो CO2 और H2O बनाएंगे। ऐसी बातें आपको याद रखनी। Now the ozone layer was formed. जब ऐसी चीजें होती हैं इसके बाद, है ना, तो आपसे क्वेश्चन कोई पूछ ले कि ozone layer are formed after the formation of water and carbon dioxide, ये क्वेश्चन बन सकता है। यहां पर छिपी हुई लाइंस हैं। हमारी टॉपिक का नाम क्या है, हेडिंग का नाम NCERT workbook, read between the lines, these are the hidden lines जो आपकी एनसीईआरटी में दी हुई हैं। इसके बाद क्या बच-, बना बच्चों, ozone layer, very important. Concept को समझो, कंसेप्ट को बहुत सिस्टमैटिक फॉर्म में समझोगे। जैसे ही वो कूल होते हैं, ठंडे होते हैं, वाटर वेपर रेन के फॉर्म में ओशन में गिरता है, क्योंकि सब कुछ एकदम गर्म लावे की तरह मोल्टन मास था। अब वो धीरे-धीरे रेन के फॉर्म में, और उसकी वजह से ओशन बनता है। बातें समझ में आ रही? तो यही जो वाटर वेपर था ये इवेपोरेट हुआ, ऊपर से ठंडा हुआ, कंडेंस्ड हुआ, नीचे गिरा, ठंडा किया, फिर से गर्म होकर ऊपर इवेपोरेट गया, और ये साइकिल चलती गई, धीरे-धीरे अर्थ ठंडी होती गई। आई होप बच्चों समझ पा रहे होंगे। लाइफ अपीयर्ड, अब इसकी वजह से ये इनडायरेक्टली एनसीईआरटी में लिखा है कि यही जो ओशन बना, इसी के बाद ही ये लाइन क्यों लिखी कि ओशन जब बना इसके बाद लाइफ अपीयर्ड। कितने सालों पहले सबको पता है, 4 बिलियन ईयर एगो पहले, है ना, 4 billion year ago. I hope तुम समझ पा रहे हो। तो ये बात भी याद रखो कि जो अपनी, अपना ओशन है, that is वहीं पर पहली बार लाइफ ओरिजिनेट हुई, और कितने सालों पहले, 4 बिलियन ईयर एगो, राइट? वंडरफुल। बातें समझ पा रहे हो, यस और नो?
यस और नो? डन। इसका स्क्रीनशॉट ले लो एक बार जल्दी से, स्क्रीनशॉट ले लो। वंडरफुल। इसके नोट्स मुझे तुम्हारी कॉपी में चाहिए, इफ इसके नोट्स मुझे प्रॉपर तुम्हारी कॉपी में चाहिए। नेक्स्ट वन इज, यहां पर हम लोग 8 तक थे ना, yes it is 9, this one is 10, okay 11, this one is 12, this one is 13। Okay, कुछ छूटा तो नहीं, चलो ठीक है डन। 9, 10, 11, 12 एंड 13। ध्यान से समझेंगे किस थियरी की बात कर रहे हैं जिसको हम also known as abiogenesis, theory of origin of life. Life originate कैसे हुई, इसकी थियरी हमें समझनी है, इसके बारे में समझना है। तो उसके लिए पहली जो थियरी आई that is called as theory of abiogenesis. इसी का दूसरा नाम क्या है जल्दी से मुझे बताओ। नाइन्थ क्वेश्चन का आंसर। कौन कौन से बच्चे हैं? लवी है, राहुल है, और, और कौन है? तनुप्रिया है, अर्शप्रीत है। चलो काफी बच्चे हैं, मुझे जल्दी से बच्चों आंसर बताओ क्विक फॉर्म में। हम्म, ओके, सो यहां पर theory of abiogenesis is also known as spontaneous generation. Spontaneous generation, right? It is what? Spontaneous generation, very important. अब स्पॉन्टेनियस जनरेशन में क्या-क्या हुआ? Life came out of what? Decaying and rotting matter like straw, mud. In fact Spallanzani थे, कई और भी साइंटिस्ट थे। इनफैक्ट इन लोगों ने क्या किया, कुछ कहते हैं कि मड से मेढक निकल कर आया क्योंकि वो मडी टाइप का दिखता है ना। एक कहते हैं कि स्वेट से पहली बार चूहा बना। तो नॉन लिविंग चीजों से, जो सड़ी गली चीजें थे उसमें से नई नई चीजें निकल कर आ रही, लिविंग ऑर्गेनिज्म निकल कर आ रहे हैं अकॉर्डिंग टू देम। तो अलग अलग साइंटिस्ट ने अलग अलग ऑर्गेनिज्म के बारे में थियरी दे डाली। समझ रहे हो ना, वो बहती गंगा में सबने हाथ धुल लिया कि मैंने भी कोई नया टर्म दिया। चूहा कैसे बना? ह्यूमन स्वेट से, अकॉर्डिंग टू देम। इसको बोल रहे हैं क्या? स्पॉन्टेनियस जनरेशन या फिर ए बायोजेनेसिस, राइट, डन। अब इस बात को समझना, वो तो भला हो लुइस पॉस्चर का, किसका? लुइस पॉस्चर का, जिन्होंने प्रॉपर डेमोन्स्ट्रेट किया कि life came only from pre existing life. जो पहले से लाइफ है, उन्होंने सॉन नेक एक्सपेरिमेंट किया था और उसमें उन्होंने एक ईस्ट, देखो प्री फर्टिलाइज्ड फ्लास्क लिया और उसमें उन्होंने किल्ड ईस्ट डाल दिया प्रॉपर बॉइल्ड फॉर्म में, और दूसरे को ओपन कर दिया तो जिसको जो ओपन था उसमें तो लिविंग ऑर्गेनिज्म आ गए, जो पूरी तरह से स्टेराइज्ड था ना, तो प्रॉपरली इसको इन्होंने क्या किया, प्री स्टेरिलाइज्ड फ्लास्क में उसके अंदर तो कुछ बचा नहीं, उसके अंदर कुछ भी डेवलप नहीं है, उसको क्लोज कर दिया और ईस्ट डाल दिया। कहानियाँ समझ पा रहे हो? तो इस तरह से इन्होंने प्रूव किया कि जी पहले से कुछ भी आ, जो चीज थी तभी आएगी, अगर कुछ भी नहीं है तो कुछ नहीं आएगा, सीधी सी बात। बट प्रॉब्लम ये आई कि ये बता नहीं पा रहे थे कि ये प्री एग्जिस्टिंग लाइफ तो कहीं से आई होगी, वो कहाँ से आई, ये नहीं बता पाए, तो पूरी तरह से प्रूफ नहीं हो पाई बात इनकी, बात यही इनकी दब गई। लेकिन इनका तो इन्होंने पत्ता काट दिया, ठीक। अच्छा, अगली बात, बाद में आते हैं कौन, फ्रांसिस्को रेडी, स्पैलेंजानी, लुइस पॉस्चर। इन्होंने बोला कि life originated from pre existing life. बाद में इन लोगों ने अपनी बातों को थोड़ा और क्लियर किया और बोला जी ऐसा है, बहुत सीधी सी बात जान, लाइफ कहां से आई, प्री एग्जिस्टिंग लाइफ से, प्री एग्जिस्टिंग लाइफ से लाइफ ओरिजिनेट हो रखी है, राइट। एक बात तो जब भी क्वेश्चन आए इस बात को समझो, उसकी कहानियों में मत जाओ, वो तुम्हारे लिए इंपॉर्टेंट कितना है NEET के लिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। तो यहां पर क्या है, who propose that life originated from pre existing life, तो तीनों का नाम आएगा। हु प्रूफ दैट, तो इन सिर्फ लुइस पॉस्चर का नाम आएगा। बातें मेरी दोनों में डिफरेंस है, दोनों बातों में डिफरेंस है, आई होप तुम समझ पा रहे हो, राइट। चलो वंडरफुल, बहुत अच्छे। नेक्स्ट क्वेश्चन, इजी एंड आसान। कॉस्मिक थियरी का दूसरा नाम क्या, कॉस्मिक थियरी का दूसरा नाम क्या है बच्चों? क्वेश्चन नंबर, अ, यहां पर 11 हो गया, क्वेश्चन नंबर 11। अच्छा, इसको क्या बोलते हैं 11th को? Biogenesis. It is also known as theory of biogenesis. Question number 12, this, this is cosmic theory का दूसरा नाम क्या है? अकॉर्डिंग टू दिस थियरी जो लाइफ आई वो आउटर स्पेस से आई। वो किससे आई बच्चों? आउटर स्पेस से आई। बहुत सिंपल सी चीज समझना। और ये जो आउटर स्पेस है, राइट, ध्यान से समझना, इसलिए इसको क्या बोला? Theory of panspermia. Panspermia, this is called as what? Theory of panspermia. Very simple, very important, बहुत आसान, कहानियां समझ पा रहे हो। तो life in the form of, अच्छा एक क्वेश्चन और भी बन सकता है, लाइफ किस फॉर्म में आए? तो life reaches on earth in the form of spores, और वो स्पोर जैसे ही फेवरेबल कंडीशन में आए वो जर्मिनेट कर गए और उनके हिसाब से ह्यूमंस और ये सब स्पोर के फॉर्म में आए थे, ठीक। एक और डिफरेंट प्लैनेट्स पर ये ट्रांसफर हुए इंक्लूडिंग अर्थ। तो अकॉर्डिंग टू देम और भी किसी, आ, प्लैनेट पर भी लाइफ होगी, हमें बस अभी पता नहीं, ये बात कह के वो निकल लिए, राइट। चलो क्वेश्चन नंबर 13, ये क्वेश्चन नंबर 13 में थियरी ऑफ व्हाट, तो थियरी ऑफ किसकी बात कर रहे हैं? डैश, पढ़ लेते हैं क्या बोला, फिर वो निकल आएगा। It state that living and non living was created by some supernatural power.
गॉड ने बनाया। इनफैक्ट मेरा एक स्टूडेंट है और उसने मुझे बताया, और सुपरनेचुरल पावर्स वगैरह, और वो क्रिश्चियन है, और उसने बताया कि अकॉर्डिंग टू उनकी माइथोलॉजी बाइबल, मंडे को गॉड ने ये बनाया, फिर मतलब सन बनाया, फिर इसके बाद नहीं कुछ ऐसा ऐसा था, फिर एक दिन उसने उन्होंने अर्थ बनाई, फिर एक दिन उन्होंने सारे तारे वगैरह स्टार्स बनाए, फिर ऐसे ऐसे करके फिर एक दिन उन्होंने सारे पेड़ पौधे बनाए, एक दिन सारे आदमी बनाए। और जब वो संडे को थक गए तो संडे को उन्होंने आराम किया, इसलिए संडे को हम छुट्टी मनाते हैं। और हम क्रिश्चियन ही फॉलो करते हैं, अगर तुमको पता हो संडे को जो छुट्टियां होती हैं हम क्रिश्चियन माइथोलॉजी फॉलो करते हैं, वो तब से चला आ रहा है अंग्रेजों के ज़माने से। ऐसी चीज़ें होती हैं। हिंदू माइथोलॉजी में बोलते हैं जी ब्रह्मा और लाइक ब्रह्मा जी ने सब कुछ बनाया, पहले जो ह्यूमंस थे वो कौन थे, मनु और श्रुति शायद ऐसा कुछ नाम था। आ, आदम और हव्वा मुस्लिम माइथोलॉजी में बोला करते हैं, येस और नो। ऐसे हर माइथोलॉजी में इसके बारे में बोला गया है कि गॉड ने सब कुछ बनाया है और उसका कोई साइंटिफिक प्रूफ नहीं है और प्रूफ देते भी नहीं है। तो ऐसी चीजें हैं, बट इसका कोई प्रूफ नहीं, इसलिए हम इसको बहुत पढ़ते नहीं हैं, राइट। हम बायोलॉजिकल चीजों को समझेंगे प्रॉपर प्रूफ के साथ में। तो ये यहां पर थर्ड में क्या आया, थर्टींथ में क्या आया, theory of special creation, theory of special creation, right. According to them God ने ये चीजें बनाई, राइट। ये बात डन है। नेक्स्ट, नेक्स्ट थियरी हमारे पास यहां पर क्या आती है, हाँ जी ये कितना हो गया थर्टींथ, यहां पर लिख लेते हैं फोर्टींथ, यहां लिख लेते हैं फिफ्टींथ, यहां लिख लेते हैं sixteenth, this one is seventeen and this one is what eighteen, right. तो ये कुछ कहानियां हैं। चलो फोर्टीन फिफ्टीन सिक्सटीन इनके, इनके बारे में बताना, fourteen fifteen sixteen seventeen and this one is eighteen. जल्दी से बताएंगे बच्चों, जल्दी से बताएंगे, वेरी क्विक। चलो आंसर दो जल्दी से जल्दी, वेरी क्विक। पहले तो ये बताओगे इस थियरी को क्या बोलते हैं, जिसमें first form of life was originated from non living inorganic substance and organic molecule such as methane, ammonia, water, sugar, protein, nucleic acid, है ना, न्यूक्लिक एसिड। तो हमने इसको क्या बोला, theory of chemical evolution. Theory of what, chemical evolution. देखो तुमको ऐसा करना है ना, बहुत छोटी से छोटा सा काम बोल रहा हूं। क्या किया करो, मेरी क्लासेस जो होती हैं स्पेशल क्लास, इसके साथ मर्ज रहेंगी। आ, इस 25 तारीख से हम लोग लॉन्च कर रहे हैं एक नया बैच, है ना, नया क्रैश कोर्स, नाम यही रखा हुआ है, ये वाला नाम रखा हुआ है। तो उसको तो हम लोग शेड्यूल फॉलो करेंगे, उसका शेड्यूल मैं तुमको दे दूंगा।
अब करना क्या है, ये जो स्पेशल क्लासेस है उनको अटेंड कर लिया करो, एमसीक्यूज की प्रैक्टिस हो जाएंगी। ये जो पढ़ा रहा हूं इसी से रिलेटेड क्वेश्चंस कल मॉर्निंग में लगभग 200 क्वेश्चंस 8:30 बजे मैं अपनी, आ, स्पेशल क्लासेस में तुमको कल मॉर्निंग में करवाऊंगा। तो उस पर आ जाना, मेरी प्रोफाइल फॉलो कर लो या टेलीग्राम फॉलो कर लो, नीचे डिस्क्रिप्शन में है। तो तुम्हारी डबल प्रैक्टिस हो जाएगी ना। बस यही तो करना है, सीधी सी चीज़ यही करना है। यहाँ पर स्पेशल ये वर्कबुक सॉल्व करो, सारांश सीरीज सॉल्व करो और वहां पर एमसीक्यूज के फॉर्म में कर लो। और जैसे ही क्रैश कोर्स 25 से स्टार्ट होगा, हम लोग क्या करेंगे, उसकी थियरी वगैरह को भी डीप में करने लग जाएंगे। तो बस यही करो और सिस्टमेटिक तरीके से करते जाओ। एक test series free of cost launch करेंगे, वो भी ज्वाइन कर सकते हो। तो पॉसिबिलिटीज हर तरह से हैं, सिंसियरिटी तुम्हारी चाहिए। तो थियरी ऑफ केमिकल evolution पहली बार प्रपोज किसने किया, वर्ड याद रखेंगे, याद है, ओपेरिन एंड, है ना, हेल्डेन। ओपेरिन एंड हेल्डेन ने ये बात पहली बार बोली। और ये कहता क्या है, It state that first form of life originated from inorganic non-living thing and organic molecules such as methane, ammonia, water, sugar, protein वगैरह वगैरह वगैरह। अच्छा, इसका मतलब क्या? अकॉर्डिंग टू देम ए बायोजेनेसिस पहले हुई, फिर बायोजेनेसिस एवर एग्जिस्ट। पहली बार ए बायोजेनेसिस हुई जिसकी वजह से बायोलॉजिकल चीजें जनरेट हुई अकॉर्डिंग टू देम। वो क्वेश्चन अटक गया था ना कि जी प्री एग्जिस्टिंग लाइफ से ही चीजें आई, तो जो पहली लाइफ आई वो कैसे आई? तो अकॉर्डिंग टू देम इन्होंने उस चीज को क्लियर आंसर दे दिया, फर्स्ट ए बायोजेनेसिस, है ना, abiogenesis first, abiogenesis first, but biogenesis ever since. Language में बहुत नहीं पढ़ेंगे, कंसेप्ट को डायरेक्ट याद करेंगे। I think this is clear to everyone, this is clear to everyone, yes और नो, यस और नो? बच्चों बातें अभी तक क्लियर हैं, यस और नो? चलो जी अगली बात कर रहे हैं, अगली बात कर रहे हैं, ये बातें हो गई। चलो जी, तो फिर हम बात करेंगे इसी का केमिकल, जो थियरी ऑफ केमिकल evolution है। अगर तुम्हारे बोर्ड्स में कल को पूछा जाता है, तुम्हारे NEET में कल को पूछा जाता है कि इसको प्रैक्टिकली प्रूफ करने वाले साइंटिस्ट का नाम क्या था, तो हम यहां पर 18 तक थे ना, यहां लिख ले 19, 20, 21, 22, 23, 24 एंड 25 लिख लें, 22, 23, 24।
4 एंड 25। बहुत आसान, बहुत सिंपल, इजी फॉर्म। तो बात कर रहे हैं किसने एक्सपेरिमेंट में किया इसको, तो उरे एंड मिलर। तो यहां लिख सकते हैं उरे एंड मिलर, यस और नो। बातें समझ में आ रही हैं। अच्छा, पूरा नाम क्या था इनका, उरे का? Harold Urey and Stanley Miller. क्या? स्टैनली मिलर। क्या मेरी बातें समझ पा रहे हो? क्या मेरी बातें समझ पा रहे हो? यस और नो। क्या है ये? अच्छा, तो बातें समझ में आ रही हैं। उरे का पूरा नाम क्या था? Harold Urey, Stanley Miller. Experimentally proof किया उन्होंने किसको? केमिकल Evolution को। इस वर्ड को याद कर लो, केमिकल Evolution को एक्सपेरिमेंटली प्रूफ करने वाले कौन थे? उरे एंड मिलर। ये बात याद कर ली। उन्होंने एक आर्टिफिशियल ऐसा सा फ्लास्क सिस्टम बनाया। एंड मेरे Special class में अगर आते हो तो तुमको ये सब चीजें एबीसीडी के फॉर्म में मैं क्वेश्चन पूछ लेता हूं कि ये क्या है, है ना, ये क्या है, इसमें यहां लिख दिया ए, इसमें यहां लिख दिया बी, ऐसे क्वेश्चंस पूछ लेता हूं तुमसे। तो मैं डायग्राम बेस्ड क्वेश्चंस भी करवाता हूं तुमको, तो ट्राई करना इन चीजों को फॉलो करना सिस्टमैटिक फॉर्म में, राइट। अच्छा, they created a condition like primitive earth. Primitive earth जैसी थी बिल्कुल वैसा कंडीशन यहां पर डेवलप किया। यहां से वाटर डाला, ठीक, उसको बॉयल करवाया और बॉइलिंग वाटर की वजह से वो इवेपोरेशन के साथ में क्या हुआ, यहां पहुंचा। बातों को समझेंगे। वैक्यूम पंप से उसके अंदर की ऑक्सीजन और सारी चीजें निकाल दी। वैक्यूम पंप का काम क्या था? सारी चीजें यहां से बाहर निकालना। वाटर वेपर दिया इसको, बातें समझ पा रहे हैं। और वाटर कंटेनिंग ऑर्गेनिक कंपाउंड वो डाला, है ना, वो सब चीजें आपको यहां से मिलती जाएंगी। और आप देखोगे कि फाइनली यहां पर ये सारी चीजें और वाटर वेपर के फॉर्म में था हाइड्रोजन, ये सब डालकर स्पार्क किया तो क्या-क्या मिला। हाई टेम्परेचर वगैरह तो था ही। एक और इंपॉर्टेंट चीज, प्रिमिटिव अर्थ के टाइम पर कैसा एटमॉस्फेयर था, ये क्वेश्चन पूछते हैं। मैंने फिल इन द ब्लैंक्स तो नहीं किया क्योंकि उससे लैंग्वेज खत्म हो जा रही थी। तो प्रिमिटिव अर्थ के फॉर्म में रिड्यूसिंग एटमॉस्फेयर था, उस टाइम ऑक्सीजन नहीं था ना, तो इसका मतलब क्या, उस टाइम रिड्यूसिंग एटमॉस्फेयर था। लाइन टू लाइन कंसेप्ट को समझो, तुमको इनडायरेक्टली एनसीईआरटी पढ़ा रहा हूं तुमसे ही सुनकर in the form of workbook, right. So और जैसे ही ये कंप्लीट होगा, हम लोग एमसीक्यूज तो कर ही रहे हैं, सारांश सीरीज पैरेलल में चल रही है और आपका क्रैश कोर्स स्टार्ट हो जाएगा। कंसेप्ट क्लियर? तो यहां पर क्या-क्या चीजें डाली उन्होंने, एक तो ये डाले ही दिया था एच टू, और क्या-क्या चीजें डाली सबको पता है। तो ट्वेंटी ट्वेंटी टू की बात कर रहे हैं, इट इज, uh, 21, 22। अच्छा, कुछ तो कंफ्यूजन है। हाँ, 20, 21, 22, तो 22 यहां क्यों है?
अच्छा, मैंने यहां पर इसको 19 लिखना चाहिए था ना, this should be 19, this should be 20, this should be 21 and 21 में हमारे पास क्या आ गया? मीथेन, है ना। 21 में क्या आ गया बच्चों? मीथेन। अगली बात करें, यही सारी चीजें हैं, ये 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 मीथेन के बाद व्हाट? अमोनिया, राइट। अमोनिया के साथ में क्या है? वाटर की बात कर लें, है ना, क्या वर्ड यूज कर लें, और लास्ट में हाइड्रोजन तो है ही है। इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज की बात कर रहे हैं फ्लोस इसमें कंटेनिंग में, कितने टेम्परेचर पर, टेम्परेचर कितना है आपको ऑलरेडी पता है, यहां पर ऑलरेडी यहीं कहीं लिखा भी होगा, है ना, अदरवाइज आपके एनसीईआरटी में 800 डिग्री सेल्सियस। और एक बात जो एनसीईआरटी में नहीं लिखी है, मतलब आएगा भी नहीं, डोंट वरी, 7 दिनों तक ये इलेक्ट्रिक स्पार्क चलता रहा और 7वें दिन जब वो आए अपनी लैब में तो उनको यहां किनारे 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 कुछ कुछ चीजें मिली, है ना। तो उसकी वजह से वो चीजें क्या थी, प्लीज मेरी बात को ध्यान से समझो, वो चीजें क्या थी? अमाइनो एसिड। मेरी बात को समझना, दो बातें दे रखी हैं एनसीईआरटी में, अगर तुम अच्छे से पढ़ना जानते हो या जान चुके हो तो। उरे और ये जो है, उरे और मिलर को अपने एक्सपेरिमेंट में क्या मिला? उन्होंने बोला ना कि केमिकल Evolution हुआ है, तो उनको बच्चों मिला अमाइनो एसिड। अमाइनो एसिड, ये वर्ड याद रखो, अमाइनो एसिड के अलावा उनको कुछ नहीं मिला था। बट सिमिलर एक्सपेरिमेंट जब दूसरे लोगों ने किया तब उनको मिला क्या? शुगर, उनको मिला नाइट्रोजन, उनको मिले जो है पिगमेंट्स और फैट। दोबारा बोल रहा हूं, उरे मिलर को क्या मिला? अमाइनो एसिड। बाकी लोगों को क्या मिला? बाकी लोगों को क्या मिला? शुगर, नाइट्रोजन। वैसा ही एक्सपेरिमेंट किया, कुछ कुछ चीजें आगे पीछे की, उन्होंने देखा बाकी चीजें भी मिल रही। ये चीजें उरे मिलर को नहीं मिली थी, कभी-कभी तुमको ऑप्शंस में फंसा सकता है, तो प्लीज याद कर लेना इन चीजों को प्रॉपर तरीके से। डन। अच्छा, अब डाटा पूछ रहे हैं तुमसे, सिंपल सा डाटा पूछ रहे हैं। ये कहां तक थे? 25, दिस इज 26। First non cellular form of life originated कितने ईयर एगो? जल्दी से बताओ, 26 का आंसर बताओ बच्चों, 26 का आंसर बताओ। वेरी सिंपल, बहुत आसान, बहुत आसान। फर्स्ट नॉन सेलुलर लाइफ, बहुत क्लियर सी बात है, first non cellular form of life originated, yes, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, yes yes, it is what? 3 billion year ago. बातें समझ पा रहे हैं? और पहली बार नॉन सेलुलर फॉर्म में आरएनए, प्रोटीन, पॉलीसेकेराइड, ये सब चीजें डेवलप हुई। I hope you all are getting my point, right? बहुत अच्छे। संदीप है, तनुप्रिया है, और कौन-कौन से बच्चे हैं जो आंसर कर रहे हैं ईमानदारी से? अर्शप्रीत है, वेरी गुड, लवी है, बहुत बढ़िया। काफी बच्चे हैं जो बहुत ईमानदारी से लगे हुए हैं। हम यहां 26 तक की बातें कर रहे हैं। 27, 27, 28, it will be 29, 30, 31, क्या करें, हम्म, 31 है, 32 है, 33 है, देखें क्या, 27, 28, 29, 30, 31, 32 एंड 33। पैलेंटोलॉजिकल एविडेंस की बात कर रहे हैं। अभी हमने सारी थियरीज समझ ली, अभी तक हमने सारी थियरीज समझ ली। अब जो समझना है एविडेंस ऑफ evolution. Evolution हुआ है, इसकी गारंटी दो, इसका प्रूफ दो। तो those are the evidence, जिसमें पहला एविडेंस है फॉसिल का एविडेंस, और इसमें study of fossil is known as, that is called as 27, जल्दी से बताओ, पैलेंटोलॉजी। पैलेंटोलॉजी, बातें समझ पा रहे हैं? It is called as what? Palaeontology. और पूछा है remnant of life form found on rocks is known as, अगर ये ऑप्शंस में आते हैं क्वेश्चन NEET में, क्या रेमिनेंट्स, रेमिनेंट्स मतलब रिमेनिंग थिंग्स ऑफ एनीथिंग, तो रेमिनेंट्स ऑफ लाइफ फॉर्म जो रॉक्स के अंदर दबे पड़े हुए हैं उनको हम क्या कहते हैं, या अर्थ क्रस्ट में पड़े हुए हैं उनको हम क्या बोलते हैं, उन्हीं को तो बोलते हैं, हाँ भाई डॉक्टर्स, फॉसिल्स, उनको क्या बोलते हैं, फॉसिल्स बोलते हैं। मेरी बातें समझ में आ रही हैं? बातें समझ में आ रही हैं, राइट? नेक्स्ट क्वेश्चन है फॉसिल के सिग्निफिकेंस क्या हैं, फॉसिल्स के डिफरेंट सिग्निफिकेंसेस हैं क्या, कंसेप्ट को ध्यान से समझना। फॉसिल का सबसे पहला फायदा, ये इवोल्यूशनरी हिस्ट्री या फिर रेस हिस्ट्री को स्टडी करने में हेल्प करता है, उसको बोलते हैं फाइलोजेनेटिक स्टडी। क्या वर्ड यूज किया? फाइलोजेनेटिक। सिंपल लैंग्वेज में फाइलोजेनी वर्ड यूज कर लिया। क्या वर्ड यूज किया? Phylogeny. Very easy, very important, बहुत आसान। अगली बात नेक्स्ट, जैसे यहां पर एग्जांपल में क्या है, हॉर्स का Evolution, हॉर्स का Evolution. हम्म, अगली बात करें, to study the between two groups of organism, to study the what, बहुत सिंपल से फॉर्म में, तो कनेक्टिंग लिंक के फॉर्म में आप बात करें ना, कनेक्टिंग लिंक, तो 30 में आप क्या लिख सकते हैं, कनेक्टिंग लिंक। क्या वर्ड यूज कर रहे हैं, कनेक्टिंग लिंक, बहुत बहुत सिंपल से फॉर्म। जैसे आर्कियोप्टेरिक्स, अब तुमसे क्वेश्चन है, मुझे चैट बॉक्स में बताओ, आर्कियोप्टेरिक्स रेप्टाइल और बर्ड्स के बीच में कनेक्टिंग लिंक था, लेकिन था क्या, रेप्टाइल था या बर्ड था? ये तुम्हारे लिए क्वेश्चन है, चैट में मैं तुम्हारे आंसर्स देखना चाहता हूं, जल्दी से बताओ रेप्टाइल एग्जैक्टली क्या है, जल्दी से बताओ।
जल्दी जल्दी बताओ। Reptile is connecting link between, ये जो Archaeopteryx is the connecting link, link between reptiles and birds, तो है क्या ये? रेप्टाइल था या बर्ड था? ओरिजिनली था क्या? कनेक्टिंग लिंक तो था। कुछ कह रहे हैं बर्ड्स, अभिषेक कह रहा है बर्ड्स, राहुल कह रहा है बर्ड, संदीप कह रहा है रेप्टाइल, सुप्रिया कह रही है बोथ, कुछ बच्चे कह रहे हैं रेप्टाइल्स। यही हम गड़बड़ कर देते हैं बच्चों, यही हमारा कंसेप्ट जरूरी होता है। आर्कियोप्टेरिक्स एक डायनासोर वाले उसमें था ना, बात समझ पा रहे हो, जहां से आपके डायनासोर, तो ये एक रेप्टाइल था। प्लीज इस छोटी-छोटी चीजों को याद करो, फिर तुम कहोगे कि सर आउट ऑफ एनसीईआरटी आ गया था। ऐसा कुछ भी नहीं, कंसेप्ट को डेवलप करो। तो आर्कियोप्टेरिक्स एक अपने आप में रेप्टाइल था जिसके अंदर बीक थे, जो है विंग्स थे बर्ड की तरह। It is connecting link between both, but it is originally reptile. Word को याद रखेंगे, it is originally what? Reptile. I hope everyone is clear. चलो अभी बातें बिल्कुल ठीक हैं, डन है। छोटी-छोटी बातें सीखते जाओ, तुम्हारा पूरा चैप्टर पढ़ा रहा हूं मैं, पूरा का पूरा चैप्टर पढ़ा रहा हूं। सारांश और वर्कबुक दोनों कर गए तो वैसे ही काम बन गया, एक वर्ड इससे बाहर नहीं जाएगा। पॉसिबिलिटीज समझें। मुझे एक चीज बताओ, तुमको एक टीचर 50 क्वेश्चंस करा दे एक चैप्टर के, 100 क्वेश्चंस करा दे, क्या उस क्वेश्चन में ये गारंटी है कि सिर्फ वही क्वेश्चन आएंगे? मैं तुमसे क्वेश्चन पूछ रहा हूं, क्या ये गारंटी है कि वो पूरा चैप्टर उसी 100 क्वेश्चन में से ही आएगा? बट ये हर लाइन है NCERT, it is each and every line of NCERT, this workbook series is. तो मैं ये दोबारा कह रहा हूं, क्वेश्चन से आए ना आए, हालांकि क्वेश्चन बहुत अच्छी प्रैक्टिस करवाता है, दैट इज अगेन इंपॉर्टेंट, जो मैं सारांश के फॉर्म में करवाता हूं, बट ये every line, this is each and every line अपनी एनसीईआरटी से मैच कर लो, अभी के अभी मैच कर लो। तो this is each and every line of NCERT. और अब तो आएगा ना, समझ रहे हो ना मेरी बात समझ, अब तो आएगा ना, तो बस इसको अच्छे से करो, सिस्टमेटिक करो, डेली करो। पहली बात 7 बजे का टाइम फिक्स कर लो डेली करने के लिए इस चीज में, तो काम बनेगा, ठीक है। चलो अच्छा जी, अगली बात किस चीज की हम बात करें, फॉसिल्स का रोल होता है, 31 की बात करें, फॉसिल्स का रोल एक्सटिंक्ट एनिमल को पता लगाने के लिए, एक्सटिंक्ट एनिमल्स की स्टडी में भी इसका रोल बहुत ज्यादा है। बातें समझ पा रहे हो? जैसे कि डायनासोर, जैसे कि what dinosaur, to study the, अच्छा dash about analysis, analysing fossils in different what, तो यहां पर आपको बताना है टू स्टडी दी जियोग्राफिकल, क्या वर्ड यूज किया, या जियोलॉजिकल पीरियड्स। आप यहां पर क्या बोल सकते हो, to study the geological period, geological periods, To study the geological periods, है ना, by analysing fossil in different what, by analysing the different, क्या बोलेंगे यहां पर, सेडिमेंट्री रॉक लेयर। क्या वर्ड यूज कर रहे हैं, सेडिमेंट्री रॉक लेयर। अरे भाई ये बहुत आसान है, एक बार करके तो देखो, इस चीज को फील करके तो देखो मैं करवा क्या रहा हूं, ध्यान से समझो तो। एनसीईआरटी बुक खोल कर देखो, तुम्हारी एनसीईआरटी है जो ये पॉइंट वाइज है। इससे बच्चों तुम्हारे तीन फायदे, हालांकि फायदे तो अनलिमिटेड हैं, बट तीन मेन फायदे। पहला, तुम इसको अगर सच में करना चाहते हो तो मेरे से शेड्यूल तुमने समझ ही लिया, मैं पूरी ट्वेल्थ ऐसे करवाता जाऊंगा ना स्पेशल क्लासेस में, और ये और यही सेम चीज मैं संभव सीरीज में करने वाला हूं। पहले ट्वेल्थ स्टार्ट करेंगे हम सारे फैकल्टीज, फिजिक्स केमिस्ट्री और मैं बायोलॉजी। निपुण सर फिजिक्स में हैं तुम्हारे फेवरेट सर, है ना, हर्षित सर हैं केमिस्ट्री में, वो भी तुम्हारे फेवरेट सर। अब मेरा पता नहीं तो मैं कुछ फेवरेट हूं एक दो लोगों का या नहीं, बहुत क्या बोलूं उसमें। फिलहाल now the thing is important क्या रहेगा, तुम्हारी ट्वेल्थ स्टार्ट करेंगे पहले और उसको ट्राई करेंगे। ट्राई क्या कंफर्म है, ये पूरा शेड्यूल बना हुआ है ऑलरेडी, सब कुछ प्लान्ड है। तो तुम्हारी ट्वेल्थ हो जाएगी तुम्हारे बोर्ड से पहले, और फिर हम इलेवंथ स्टार्ट कर देंगे, और तुम्हारे NEET के एग्जाम से पहले तुम्हारी इलेवंथ भी कवर कर देंगे। तो this basically for both boards and NEET as well. Priority है ना, पहले ट्वेल्थ फिर इलेवंथ। फायदा ये हो जाएगा कि जो बच्चे पहले इलेवंथ करना चाहते हैं, एक दो बैचेज और भी चल रहे हैं अलग से, उम्मीद बैच आनंद सर ने चला रखा है, तो उसको आप लोग कर सकते हो। अदरवाइज पहले ट्वेल्थ करना चाहते हो तो इस बैच में आ जाना, तुम्हारे फायदे ही फायदे हैं। तो बस कहानियां करनी है, और उसमें मैं रेगुलरली पढ़ाऊंगा, फिर रेगुलरली एमसीक्यूज और डीपीपीज के फॉर्म में उसकी टेस्ट सीरीज अलग से हम लोग की चलेंगी। तो पॉसिबिलिटीज तो ऐसे ही बनेंगी ना सिलेक्शन की। बोर्ड्स भी तो देखना है हमें, और जो बच्चे ड्रॉपर के हैं उनका भी फायदा हो रहा है, और जो अच्छे से आता है पहले उसको और अच्छा करो, that is ट्वेल्थ। ये तुमको भी पता है कि तुम्हारी ट्वेल्थ ज्यादा स्ट्रांग है कंपेयर टू इलेवंथ, हालांकि इलेवंथ भी हम लोग करवाएंगे सिस्टमैटिक प्लान के फॉर्म में, प्लान तुमको पहले से मिल जाएगा, राइट। चलो तो ये भी आपको मिल गई बातें यहां पर, 33 स्क्रीनशॉट ले लो एक बार। तो this study shows that the life form varied over the time, कभी कुछ आया कभी कुछ आया। Certain life form are restricted to certain geological time span, ठीक, इसका स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से। डन डन डन। चलो अगली बात करते हैं। वो तो पहला एविडेंस था, this is the first evidence, this is second evidence, ये सेकंड एविडेंस है। यहां पर 33 ना, यहां 34।
मॉर्फोलॉजिकल एंड एनाटॉमिकल एविडेंस, और इसमें सबसे पहला एविडेंस क्या है? होमोलोगस। तो हम देखकर कैसे बता सकते हैं, चलो फॉसिल में कुछ नहीं मिला तो क्या देखकर पता चलता है कि हम कुछ इवॉल्व हुए हैं? Yes, with the help of anatomy, with the help of like homologous organs, with the help of, uh, हम क्या बोल सकते हैं, एनालोगस ऑर्गन्स, इनके बेसिस पर भी हम बता सकते हैं कि सच में evolution हुआ है। जैसे तो ये बात समझो, comparative anatomy and morphology shows that different form of animal have some common structure, जिसमें सबसे पहली बात हम किसकी करने वाले हैं बच्चों, होमोलॉगस स्ट्रक्चर की। किसकी बात करने वाले हैं? बिल्कुल क्लियर फॉर्म में होमोलॉगस स्ट्रक्चर की, ठीक, बहुत क्लियर फॉर्म में इसको समझेंगे। तो ये है क्या? Homologous organ are the organ having what fundamental, ये तो ये 34 में होमोलॉगस ही जाएगा, having fundamental similarities in the structure and origin, but क्या different function, same origin different function, उसको क्या बोलते हैं, उसको क्या बोलते हैं, होमोलॉगस ऑर्गन, है ना। And this, uh, phenomenon is known as homology. Word समझ पा रहे हो? This phenomenon is known as what, homology. Word को सिंपल लैंग्वेज में समझोगे तो कंसेप्चुअली आप स्ट्रांग रहोगे। तो कंसेप्चुअली आप इसको, ये कितना था 34, इसको 35 बना दें, this is 36, this one is 37, uh, 38, 39। Examples important है इसके, 40, 40, 41, this is 42। बहुत आसान, बहुत इजी। तो similarity in the structure and origin, but तो यहां पर 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 35 में होमोलॉजी आ गया। This phenomenon is known as what? Homology. Word use करेंगे। This phenomenon is known as what? Homology. Word को याद रखना है। अगली बात, एग्जाम्पल में ह्यूमन हैंड, क्या वर्ड यूज किया? ह्यूमन हैंड। किसका फ्लिफर? वेल का फ्लिफर। जो पानी में तैरने वाले हैं उनका हाथ किसमें मॉडिफाई हो गया? फ्लिफर में। उसी तरह से किसके विंग्स? बैट के विंग्स बच्चों, किसके विंग्स? बैट के विंग्स। और या फिर चीता के जो पैर हैं, ये सब के ओरिजिन तो सेम है बट फंक्शन अलग अलग हैं। हाथ ह्यूमन का अलग अलग कामों में आता है, मेरा किस काम में आता है? लिखने के काम में आता है, नहीं बाकी काम में भी आते हैं, खाना खाते हैं, बहुत सी चीजें। वेल में वही सेम फोर हैंड फोर लिम्स की जो बात कर रहे हैं वो तैरने के काम में आते हैं, ठीक है, यहां पर अटैच होते हैं।
विंग्स बैट के जो हैं वो उड़ने के काम आते हैं, वो खाना खाने के काम में नहीं आएंगे, और चीता के जो फुट हैं वो दौड़ने के काम आएंगे। मेरी बात समझ पा रहे हो? छोटी छोटी बात। These four limbs have different function but anatomically they are similar. Anatomically they are what? Similar. और इन सबके अंदर वही humerus, radius, ulna, carpal, metacarpals और फैलेंजीज। बातें समझ में आ रही? और क्या है? फैलेंजीज हैं। अच्छा, homology is also seen in, ये बात आपको याद रखनी है, हार्ट में और ब्रेन में। बातें समझ पा रहे हैं? सबके ब्रेन और हार्ट में है ना, ओरिजिन सेम है बट स्ट्रक्चर फंक्शन वाइज चीजें डिफरेंट हैं। बातें समझ में आ रही हैं? हम्म, डन। चलो भाई, example of homology in plants आपसे कल को पूछ लें तो थॉर्न्स ऑफ व्हाट, किसका? थॉर्न्स ऑफ बोगनविलिया, बोगनविलिया है ना, वीलिया, बोगनविलिया, बात, बातों को याद रखेंगे। और टेंड्रल्स ऑफ कुकुरबिट्स, कुकुरबिटा है ना, कुकुरबिटा। तो ये दोनों बातें आपको याद रखनी है। बोगनविलिया है ना, बोगनविलिया, ये यहां पर जी ए, बोगनविलिया एंड कुकुरबिट्स, इन दोनों में देखो स्टेम से ही ओरिजिनेट हो रहे हैं। एक तो टेंड्रल बन गया, मतलब एक तो कांटे वाला बन गया, समझ पा रहे हो, और एक टेंड्रल बन गया, इस तरह का स्ट्रक्चर। तो ये दोनों ही वर्ड आपको प्रॉपर तरीके से याद रखना है। अगली बात, origin of homologous organ are due to, किसकी वजह से ये हुआ? तो it is only due to divergent evolution. क्या वर्ड यूज किए करेंगे? Divergent evolution. तुम चैट बॉक्स में आंसर्स लिखते जाओ, सर 42 का होगा क्या, या 41 का हमने क्या लिख दिया, डाइवर्जेंट Evolution है ना। 42 का क्या होगा, चलो ये भी देख लेते हैं। It is the evolution by which related species become क्या, लेस सिमिलर। यस, एनसीईआरटी की लाइन है, क्या बोलेंगे, लेस सिमिलर, वेरी इंपॉर्टेंट। तो related species are what, less similar to survive and adopt in the different environmental condition. बातें समझ पा रहे हैं? और होमोलॉजी क्या इंडिकेट करती है? It will indicate common ancestry. बच्चों इस बात को याद रखेंगे, it will indicate common ancestry, मतलब सारे सेम ओरिजिन के थे, अब धीरे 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 अलग होते जा रहे हैं। मेरी बातें समझ पा रहे हो, हाँ या ना? वंडरफुल। अर्शप्रीत है, सुप्रिया है, है ना, काफी बच्चे हैं और सही आंसर्स कर रहे हैं।
राइट, कहानियां बिल्कुल क्लियर हैं, बिल्कुल systematic, done and done and done, wonderful. इसको स्क्रीनशॉट ले लो एक बार, जल्दी से ले लो स्क्रीनशॉट, जल्दी से जल्दी, डन डन डन। चलो जी, ये कहानी आपकी डन हो गई, स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से। ओके चलो जी, अच्छा ये थर्टी फोर्टी टू तक था ना, forty three, next one is what, forty three, very important, forty four, it is forty five, forty six, forty seven, है ना, तो forty three, forty four, forty five, forty six, forty seven, ये पांच यहां पर बताएंगे। एनालॉगस का मतलब डिफरेंट ओरिजिन, बट सबके फंक्शन सेम। इंसेक्ट के विंग्स होते हैं, ओरिजिन डिफरेंट है, वो भी उड़ते हैं, मच्छर नहीं ऐसे नहीं, बर्ड्स भी उड़ती हैं, हाँ या ना। तो ये दोनों में फर्क क्या हुआ? डिफरेंट ओरिजिन है, सेम फंक्शन है, इसको क्या बोलेंगे? एनालॉगस। ओरिजिन अलग है, फंक्शंस, अच्छा बैट भी उड़ते हैं लेकिन उनका फोर लिम्स होता है, विंग्स में अलग कहानियां हैं, तो इस ये इंसेक्ट में अलग कहानियां हैं। तो these are the organ having similar functions, काम तो सेम करते हैं बट स्ट्रक्चर और ओरिजिन दोनों अलग अलग हैं। अब मेरे बच्चे इस बात को समझना बहुत बहुत ध्यान से, जब आप बोलते हो कि एनालॉगस ऑर्गन में डिफरेंट क्या होता है, पहला ऑप्शन, फर्स्ट ऑप्शन फंक्शन जो कि गलत है, दूसरा ऑप्शन स्ट्रक्चर जो कि सही है, तीसरा ऑप्शन ओरिजिन जो कि अगेन सही है, और चौथा option both B and C. क्या मेरी बात समझ पा रहे हो? एग्जाम में इसी तरह के क्वेश्चंस आएंगे और तुम फोड़ कर आओगे अगर मेरी बातों को समझ गए तो, अगर मेरी बातों को ज्यादा तरीके, अच्छे तरीके से समझ गए तो। कहानियां समझ रहे हो? तो एग्जाम्पल इसमें सबसे पहला लेते हैं, किसका एग्जाम्पल ले लें भाई? विंग्स ऑफ डैश। तो 43 में क्या लिखा? अच्छा, this phenomenon is known as what? Analogy. And wings of what? Thin flap of chitin से बनने वाले स्ट्रक्चर को क्या बोलते हैं? विंग्स ऑफ इंसेक्ट। जो कीड़े मकोड़े हैं, मकोड़े तो नहीं बोलेंगे, कीड़े जो हैं, ये जो आर्थ्रोपोडा उड़ने वाले हैं, मक्खी है, मच्छर है, या जितने भी ऐसे हैं, उनमें वो काइटिन से बनता है, वो याद कर लो एक बात। अब बर्ड्स के जो विंग्स हैं वो किस चीज के मॉडिफिकेशंस हैं, सबको पता होना चाहिए। It is modified फोर लिम्स। और बच्चों इस बात को याद रख लो, फोर लिम्स का मतलब क्या होता है, फोर लिम्स का बेसिक मतलब क्या होता है पता है सबको? पता है? चैट बॉक्स तुम्हारा देख रहा हूं, आंसर्स कम आ रहे हैं भाई, जल्दी जल्दी आंसर्स दो। बच्चे अपने ही चैट में लगे हुए हैं। हाँ भाई, अपने ही चैट में लगे हुए हैं। फरवरी अभी दूर है, अभी पढ़ाई कर लो, फरवरी में ये सब चीजें करना। चलो भाई अगली बात, तो they are modified fore limbs, कहानियां क्लियर। अगला एग्जाम्पल, आईज ऑफ 46 में क्या हो गया, और आई यहां पर रेटिना फ्रॉम एम्ब्रियोनिक ब्रेन। तो ये बात तो बिल्कुल क्लियर है कि यहां पर ऑक्टोपस की बात कर लें और 47 में मैमल्स की बात कर लें। तो ये बस दोनों चीजों को याद रखना है। 46 में क्या, ऑक्टोपस की जो आई है वो रेटिना फ्रॉम स्किन, स्किन के थ्रू डेवलप हुई, और यहां पर 47 retina from embryonic brain, retina from what, embryonic brain. Wonderful, कहानियां समझ पा रहे हो? चलो बच्चों बहुत बढ़िया, ये कहानी डन मान लूं। इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ये चार पांच कीवर्ड्स हैं, इसका स्क्रीनशॉट जल्दी से ले लो, जल्दी से जल्दी ले लो स्क्रीनशॉट, ताकि कुछ और एग्जाम्पल्स तुमको दिखा पाऊं, कुछ और भी एग्जाम्पल्स दिखा पाऊं। डन। चलो जी अगली बात, ये 47 है ना, this will be 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56 and 57। ठीक, एंड व्हाट 57। बहुत आसान, बहुत सिंपल, ट्राई करें। 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56 and 57। Done. फ्लिफर किसका? सीधा सा बात, सीधी सी बात यहां पर, फ्लिफर किसका? पेंगुइन का। ओरिजिन डिफरेंट है, और साथ में किसके? डॉल्फिन के। एक बर्ड है और एक मैमल है, स्टिल दोनों के पास फ्लिफर है, बिल्कुल किसकी तरह? बातें समझ पा रहे हैं? उसी तरह से स्वीट पोटैटो में क्या है? स्वीट पोटैटो एग्जैक्टली अगर मैं देखूं तो मॉडिफाइड क्या है बच्चों? इट इज मॉडिफाइड। पोटैटो क्या होता है? रूट होते हैं, सबके पास, सबको पता है। आई होता है ना, आई वो जो उसमें से बर्ड निकलते हैं उसको आई बोलते हैं। आई वो मराठी वाला नहीं, काय रे आई तुझ्या काय सांगतोस, ऐसे बोलते हैं मराठी में। आई का मतलब मराठी में मां होता है, राइट? तो वो वाला नहीं, यहां पर आई आंख वाला होता है।
वो बच्चे आई पढ़ते हैं जब आई का स्ट्रक्चर, तो आई ऑफ आई क्या मतलब हुआ, पता लगाओ, बता, बताओ भाई, पता लगाओ, दिमाग लगाओ। अच्छा जी, नेक्स्ट वन 54 की बात कर रहे हैं। वर्टिब्रेट्स में यही जो चीज है। अच्छा यहां पर ये क्या हुआ, सॉरी 50, ये मॉडिफाइड 50 में हो गया। 51 की बात करें तो स्वीट पोटैटो की बात करें, sweet potato, right, and it is modified what, it is modified, सीधी सी बात, स्टेम। बात समझ पा रहे हो, बातें समझ पा रहे हो, यस और नो? चलो जी, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड। 53 की बात करें तो यहां पर किससे डेवलप हुआ, सीधी सी कहानियां, तो यहां पर इंसेक्ट के ट्रैकिया की बात करेंगे और trachea of insect develop from ectoderm, ये वर्ड याद रखेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट। ये Workbook Series में आपको ये सब चीजें, छोटी-छोटी बातें सीखने को मिलेंगी। उसी तरह किसका एंडोडर्म से डेवलप होने वाला ट्रैकिया का एनालॉगस क्या है जो सेम फंक्शन करता है ह्यूमंस में, लंग्स। क्या वर्ड यूज कर रहे हैं बच्चों, इसको क्यों बोलेंगे लंग्स? वेरी सिंपल, बहुत आसान है यार, बस ढंग से करना तो सीखो। अच्छा, origin of analogous is due to, मैंने आपको ऑलरेडी बताया वो डाइवर्जेंट था, ये क्या होगा, कन्वर्जेंट evolution. कन्वर्जेंट evolution, क्या मेरी बातें समझ रहे हो? It is due to what, convergent evolution, very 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 important. It is the evolution by which unrelated species become more what, become more similar. क्या बोला, unrelated species become more similar, है ना। 57 में क्या हो गया, similar, become what, more similar species, है ना, become more similar to survive and adopt in similar environmental condition. वहां पर क्या था, अगर ध्यान से देखो तो adopt in different environmental condition, ठीक, और यहां पर क्या था, सिमिलर एनवायरमेंटल कंडीशन। डिफरेंस समझ पा रहे हो, डिफरेंस दोनों में समझ पा रहे हो। छोटी-छोटी सी बातें हैं जो आपके एनसीईआरटी में मेंशन है और तुम उसको ध्यान नहीं देते, है ना। और अगर हम ध्यान देना शुरू कर दें तो पॉसिबिलिटीज ही चेंज हो जाएं बच्चों, पॉसिबिलिटीज बिल्कुल चेंज हो जाएं, राइट। चलो नेक्स्ट वन, ये कितना हो गया, 57। बात कर लें 58 की, 58 से हुआ क्या, 59, it is what, 60, it is 61, 62, 63, 64 और 65। कहानियों को ध्यान से समझना, कहानियों को ध्यान से समझना, बहुत आसान, बहुत सिंपल, इजी। हम्म, जल्दी से बताएंगे। एडॉप्टिव रेडिएशन की बात करें, एडॉप्टिव रेडिएशन की बात करेंगे हम। एडॉप्टिव रेडिएशन का दूसरा नाम क्या है? 58 लिख लें यहां पर, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64। एडॉप्टिव रेडिएशन का दूसरा नाम क्या है? का हो बबुआ, पता बाकी नहीं, इसको हम क्या कहेंगे? हाँ जी, जल्दी से बताएंगे। It is also known as biogeographical evidence. क्या बोला? बायोजियोग्राफिकल एविडेंस, ग्राफिकल एविडेंस। बातें समझ पा रहे हैं? 58 में क्या हुआ? एक जगह पर, इस बात को समझना, एक ही जगह पर आपको दिखने को मिलेगा क्या? डिफरेंट डिफरेंट एडॉप्टेशन के फॉर्म में। जैसे मार्सुपियल्स में आपको मिल जाएंगे, टाइगर कैट है, यहां लिखा भी हुआ है ना, बैंड, बैंडेड एंटीटर है, मार्सुपियल रैट्स है, टेस्मानियन वोल्फ है, ऐसे बहुत से यहां पर जो दे रखे हैं, ये सारे एक ही जगह पर इवॉल्व फॉर्म में मिल जाएंगे। तो वहां की बातें की, तो adaptive radiation is also known as biogeographical evidence. ये थर्ड एविडेंस है, evolution हुआ है। मुझे प्रूफ चाहिए तो तीसरा प्रूफ है, तीसरा सबूत है कि हाँ जी evolution सच में हुआ। अदरवाइज तो लोग क्या कहते थे, evolution भाई साहब एज सच हुआ है। Evolution कैसे हुआ? जैसे पहले था वैसा आज भी है, कोई evolution जैसा सिस्टम नहीं है। बट यहां पर ऐसा नहीं है, तीसरा प्रूफ है बच्चों। चलो जल्दी से बताओ। चलो जी, done done done. Different species in geographical area started from a point, right? तो ये evolution बाय एडॉप्टेशन की बात करें तो 58 की बात तो ये हो गई, 59 की बात कर रहे हैं। कौन सा रेडिएशन जिसको हम बोलते हैं evolution बाय एडॉप्टेशन, तो it is adaptive radiation. Adaptive radiation क्या वर्ड यूज किया? एडॉप्टिव रेडिएशन वर्ड यूज कर रहे हैं। Very simple, very important. Done done done. Next, पहली बार, पहली बार इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। देखो एग्जाम्पल्स की बात पूछ रहे हैं, कुछ एग्जाम्पल तो देना होगा। तो गैलापागोस आइलैंड का कौन सा एग्जाम्पल है? Darwin's finches. Darwin's finches. Darwin's की जो फिंचेस थी वो those are black bird जिनके बीक डिफरेंट थे, उनकी चोंच डिफरेंट थी। अगला एग्जाम्पल कौन से? Australian marsupials. Australian मार्सुपियल्स, मेरी बात समझ पा रहे हो? This are known as what? Australian marsupials, very important, बहुत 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 इंपॉर्टेंट, राइट। साथ साथ में तो ये 61 डन। मार्सुपियल रेडिएशन भी बोलते हैं इनको ना, इनको क्या बोलेंगे? मार्सुपियल रेडिएशन। और ऑस्ट्रेलिया में ही और कौन से एडॉप्टेशन ऐसे हुए? तो प्लेसेंटल मैमल्स, प्लेसेंटल मैमल्स की भी बात यहीं पर ऐसे ही हम लोगों ने समझ ली। अच्छा, when more than one adaptive radiation, इस बात को समझना लोगों को समझ में ही नहीं आता है ना। When more than one radiation is appear in an isolated geographical area, मान लो ये क्या है, ऑस्ट्रेलिया है, ये ऑस्ट्रेलिया कंसेप्ट को समझो, ये तुमको कोई समझाएगा नहीं, तुम्हारे दिमाग के ऊपर से निकलता है। क्या कन्वर्जेंट Evolution की बात कर रहा हूं, 63 की बात कर रहा हूं। What is convergent evolution? Convergent evolution ये आज के बाद कंफ्यूज नहीं करोगे, अगर पहले कंफ्यूज करते थे तो। सीख लो, सिखाऊं, समझो ध्यान से। ये ऑस्ट्रेलिया है, यहां पर मार्सुपियल्स डेवलप कर रहे हैं in the form of this. Marsupials कौन से होते हैं? देखो बड़ी सीधी सी बात पढ़ो, समझो। मैमल्स, एनिमल किंगडम ढंग से पढ़ा है, अगर पढ़ा है तो तुमने मैमल्स में सीखा होगा। मैमल्स तीन तरह के होते हैं, प्रोटोथीरियंस, मेटाथीरियंस और यूथीरियंस। प्रोटोथीरियंस में बच्चों आते हैं क्या, जितने भी वो एग लेइंग मैमल्स होते हैं, जैसे जो है न, वो जो एंट ईटर है, इकिडना वगैरह आप लोग नाम याद करते हो, एंट ईटर बोलते हो ना, उसी तरह से ये प्रोटोथीरियंस में आते हैं। मेटाथीरियंस में जितने भी मार्सुपियल्स होते हैं, अब ये मार्सुपियल्स क्या हैं, कैंगरू वाले, जितने भी कंगारू बोलते हो ना तुम लोग, कैंगरू बोलते हैं उसको। तो ये जो कैंगरू है इनका एक्सटर्नल पाउच होता है, इसमें से बच्चा बैठ भी जाता है इनका पैदा होने के बाद, बर्थ के बाद भी। उसी के अंदर इनके मेमोरी ग्लैंड भी होते हैं, उसी के अंदर वो अपना दूध वगैरह मिल्चिंग फॉर्म में मिल्क वगैरह भी न्यूट्रिशन लेता रहता है। बातें समझ पा रहे हो? ये ऐसे मैमल्स होते हैं जिनके पास एक्सटर्नल पाउच होता है, उनको बोलते हैं क्या, मार्सुपियल मैमल्स। और these are example of metatherians. हम लोग किसमें आते हैं? गाय, भैंस, कुत्ता, बिल्ली, हाथी, घोड़ा, आदमी, ये सब कुछ यूथीरियंस में। ई यू, यू मतलब ट्रू, यूथीरियंस। अब समझो ये जो प्रोटोथीरियंस थे वो तो चलो उनकी बात है, मेटाथीरियंस में पाउच सिर्फ कैंगरू में नहीं होता बच्चा, पाउच वहां पर टाइगर कैट में भी होता है। वो कैट बिल्ली होती है ऑस्ट्रेलिया की, उसके पास भी एक्सटर्नल पाउच होता है। एंट ईटर में भी होता है, वहां के रैट में भी होता है, वहां के कैंगरू में तो होता ही होता है, बॉब, बॉबकैट में भी होता है, बैंडिकूट में, कोयला में भी होता है। डायग्राम आपके एनसीईआरटी में दिया हुआ है। ग्लाइडर वो गिलहरी सी होती है उड़ने वाली, उड़ती तो नहीं है, एक से दूसरे में छलांग लगाती है ऐसे ग्लाइड करके। इन सब के अंदर एक्सटर्नल पाउच होता है, तो इसको बोला मार्सुपियल रेडिएशन। यही सेम फीचर सिर्फ उसी एरिया में क्यों मिलता है, उसका एक अलग रीजन है, वो आप लोगों ने, अ, शायद कंसेप्ट समझा हो, बट मैं कंसेप्ट पढ़ाऊंगा जब इसका तो आपको इसी में करवा दूंगा। नाउ वही सेम चीज उसी ऑस्ट्रेलिया में आपको प्लेसेंटल मैमल्स भी मिलेंगे। और प्लेसेंटा किसमें मिलता है? क्या ह्यूमंस में मिलता है सिर्फ प्लेसेंटा? प्लेसेंटा मिलता है गाय में भी, भैंस में भी, कुत्ते में भी, बिल्ली में भी। तो they all are example of placental mammals. लेकिन ये दोनों ही चीजें जब एक ही, देखो एक को बोलते हैं क्या, ध्यान से समझना, एक को बोलते हैं क्या एडॉप्टिव रेडिएशन, एक को वर्ड को यूज किया क्या एडॉप्टिव रेडिएशन। जब दो एडॉप्टिव रेडिएशन एक ही आइसोलेटेड जियोग्राफिकल एरिया में हो, उनको बोलते हैं क्या बच्चे? कन्वर्जेंट Evolution. उनको क्या बोलते हैं? Convergent evolution. वर्ड याद रखेंगे, सेम जियोग्राफिकल एरिया में दो दो एडॉप्टिव रेडिएशन होने को क्या बोलते हैं? Convergent evolution. I hope सारे बच्चे इस बात को समझ पा रहे हैं। नाउ एग्जाम्पल इसमें क्या है? ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल्स, ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल्स और साथ में जो अपना placental mammals, placental mammals, right. This is clear to everyone. इसका स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से, स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से, जल्दी स्क्रीनशॉट लेंगे जल्दी से सारे बच्चे, जल्दी से जल्दी। डन, चलो। तो देखो प्लेसेंटल में मोल्स था, इसमें मार्सुपियल मोल्स है, इसमें एंटीटर है, इसमें नम्बैट है, इसमें माउस है, इसमें मार्सुपियल माउस है, इसमें लेमूर है, इसमें स्पॉटेड कस्कस है, flying squirrels, flying phalangers, bobcat, Tasmanian tiger cat, wolf और टेस्मानियन वोल्फ। ये दोनों ही एग्जाम्पल। तो आपको पूछा जाएगा एग्जाम में आ, सिमिलर ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल का एग्जाम्पल बताओ एंटीटर का, तो आपको लिखना क्या पड़ेगा बच्चों? सीधी सी बात, नम्बैट, ये वाला नम्बैट आपको लिखना पड़ेगा। बात समझ पा रहे हो? उसी तरह आपको बिल्कुल जो ऐसा जो सोच भी ना पाओ, जैसे स्पॉटेड कस्कस कहीं से रिलेशन में आता ही नहीं, लेकिन ये किसका सिमिलर है, ऐसे तुमको पढ़ना पड़ेगा, ऐसी चीजें तुमको याद रखनी पड़ेंगी। नाउ यहां पर हम कहां तक थे? 65, this is 66, this one is what 67। जो बच्चे मेरे डेली शेड्यूल के बारे में पूछ रहे हैं, मेरी शाम को 7 बजे यहीं पर क्लास होती है आपके साथ में यूट्यूब पर, और अदरवाइज डेली की क्लास कितने बजे होती है? 8:30 और 6 पी एम। मॉर्निंग में 8:30 की क्लास होती है। कल 2 घंटे का यही टेस्ट होगा, इसी चैप्टर का टेस्ट होगा 2 घंटे का, तो आ जाना टाइम से। तो बायोकेमिकल एविडेंस की बात कर रहे हैं बच्चों, और बायोकेमिकल एविडेंस की जब मैं बात करूंगा तो यहां बहुत क्लियर फॉर्म में दे रखा है, ऑर्गेनिज्म शो सिमिलैरिटीज इन प्रोटीन, है ना, organism which show similarity in proteins, genes, है ना, क्या वर्ड यूज किया यहां पर, this is known as what, genes, and other biomolecules and metabolism, and what metabolism की बात कर रहे हैं, उनको हम क्या बोलेंगे, बायोकेमिकल एविडेंस। तो यहां पर क्या लिख सकते हैं, Metabolism. This is clear to everyone, this is clear to everyone, done. Screenshot ले लो, स्क्रीनशॉट ले लो बच्चों जल्दी से जल्दी इसका, बहुत क्लियर फॉर्म में, बहुत बहुत क्लियर फॉर्म में, क्योंकि हम कुछ बस आखिरी के स-, अ, चीजें देखेंगे और एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंस और नेचुरल सिलेक्शन के कुछ एग्जाम्पल्स लेकर बात खत्म करेंगे। चलो जी, next one is what, embryological evidence. यहां पर फिफ्टी, अ, सिक्सटी सेवन हो गया ना, sixty eight, this one is what, sixty nine and this one is seventy. जल्दी से बताएंगे सिक्सटी एट के बारे में, जल्दी से चैट बॉक्स में। Embryological evidence first time proposed by, first time proposed by, very easy and very simple, जल्दी से बताएंगे, बहुत इजी है। हम्म, फर्स्ट टाइम प्रपोज्ड बाय, बहुत आसान, यस। तो first time proposed by Ernst Haeckel, है ना, अर्नेस्ट हैकल वर्ड को याद कर लो, बहुत कॉमन सा है। He observed that all vertebrate, vertebral embryo have some common feature that are absent in adult. That are what? Absent in adult. वो फीचर एडल्ट में नहीं होते, लेकिन सारे जितने भी एम्ब्रियो होते हैं उनके अंदर बहुत सी चीजें कॉमन होती हैं, चाहे वो हाथी का हो, चाहे घोड़े का हो, चाहे वो मैमल का हो, मतलब, अ, ह्यूमन का हो, चाहे वो गोट का हो। तो उन्होंने क्या बोला, all vertebrates embryo including human develop, है ना, डेवलप वेस्टिजियल गिल्स। क्या वर्ड यूज किया? Vestigial gills. They develop what? Vestigial gills, है ना, just behind the head during embryo. ये वर्ड याद रखेंगे यार, छोटी-छोटी बातें एग्जाम में तुम्हारे एमसीक्यूज में पूछे जाएंगे, ये वर्ड एमसीक्यू स्टाइल में तुमसे पूछे जा सकते हैं, तो ट्राई करो ऐसी चीजों को गलत बिल्कुल ना करो। अच्छा, मिलते सब में हैं बट सिर्फ फिश में ये फंक्शनल है। क्वेश्चन पूछा जाएगा तुमसे, vestigial gills are found in, या क्या वर्ड यूज करेंगे, वेस्टिजियल गिल स्लिट्स, पूरा नाम, vestigial gill slits are found in humans, frog, या ये आप क्या बोल सकते हो फ्रॉग की जगह ह्यूमंस, रैट और फिश, और आंसर क्या, मतलब all, all of them, fourth option will be all of them. तुम टिक मारकर आओगे फिश, लेकिन यहां पर क्या मिल रहा है, ऑल, जितने वर्टिब्रेट्स हैं सबके अंदर ये वेस्टिजियल गिल स्लिट्स मिलते हैं। फिश के अंदर सिर्फ फंक्शनल है, ये बात यहां दे रखी है एनसीईआरटी में, अभी मार्क कर लो अगर नहीं किया तो। अच्छा, अगली बात आते हैं एक हमारे वॉन बियर, क्या नाम है साइंटिस्ट का, वॉन बियर।
बड़ा सा नाम था इनका, है ना, बड़ा सा नाम था इनका proper, Karl Ernst von Baer. उन्होंने इस बात को समझ, von Baer, Karl Ernst von Baer, उन्होंने इस प्रपोजल को रिजेक्ट कर दिया। इन्होंने कहा, क्या बोला, he noted that embryo never passes through the adult stage, है ना, of the other, of the animal, of the other animal. Embryo जो है ना वो अभी भी कभी अपने जो चीजों को एडल्ट में नहीं पास करता। अकॉर्डिंग टू देम वो फिश में तो फंक्शनल रह जाते हैं, ऐसा नहीं है। तो इसको डिस्प्रूव करके उन्होंने कुछ मॉडिफिकेशंस किए, वो क्या थे यहां पर हम समझेंगे, है ना। वो उन्होंने बोला, अ, ऑन्टोजेनी रिकैपिचुलेट फाइलोजेनी, क्या वर्ड यूज किया, ऑन्टोजेनी रिकैपिचुलेट, कैपिचुलेट फाइलोजेनी, इसके फॉर्म में यहां पर एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंस के फॉर्म में हो जाएंगी बातें। डन। अगली बात जो हमें समझनी है एम्ब्रियोलॉजिकल एविडेंस के बाद, proper evidence by natural selection, बस यही एक दो और पेजेस हैं। हम लोग 70 तक हैं, राइट। 71 की बात कर लें, आ, 72 की बात कर लें, 73, this will be what, 74, बस बहुत छोटे छोटे से। इसके बाद एक और, तो 71 बताना है हमें, 72 बताना है, 73 और 74, राइट। ये चार हमें स्पेशली बताने हैं, जल्दी से बताएंगे, बहुत क्लियर फॉर्म में, बहुत सिंपल फॉर्म में। Evidence for evolution by natural selection, सीधा सा फंडा, natural selection is the process by which, यहां पर क्या लिख रहे हैं, natural selection, natural selection, natural selection is the process by which the organism that are best suited for the environment will survive, that is called as survival of the fittest and reproduce, है ना। और इसके सबसे अच्छे एविडेंस क्या है, इंडस्ट्रियल मेलानिज्म। बस यही दो स्लाइड और हैं, ये और इसके बाद। इंग्लैंड में क्या हुआ, नई नई इंडस्ट्रीज बन रही थी, है ना, नई नई इंडस्ट्रीज बन रही थी। तो 1850 के अराउंड में, उससे पहले, मतलब इंडस्ट्रियलाइजेशन से पहले की बात कर रहे हैं, वहां पर बहुत ज्यादा, मतलब ये व्हाइट मॉथ क्या थे, ज्यादा थे, more white moth, white moth, moth वो तितली की तरह होता है लेकिन वो थोड़ा सा व्हाइटिश फॉर्म है, वो ज्यादा थे। उसका साइंटिफिक नेम बिस्टन बिटुलेरिया होता है ना, बिस्टन बिटुलेरिया, बिटुलेरिया, ये साइंटिफिक नेम आपको बता दिया। अच्छा, ट्री पर क्या होते थे, ये ट्री है, उसके ऊपर लाइकन्स हैं व्हाइट कलर के, और उसी के ऊपर क्या है, मॉथ भी व्हाइट कलर के, लाइकन्स भी व्हाइट कलर का, तो वो छिप जाया करते थे। अब जो ब्लैक कलर के थे, है ना, इस बात को समझना, ब्लैक कलर के थे वो दिख जाते थे तो उनको प्रेडेटर्स, कौवे वगैरह खा जाते थे, ठीक, तो उनकी पॉपुलेशन कम थी। बट अब देखो, डार्क जो विंग्ड थे या मेलानाइज्ड मॉथ थे, उनका नाम क्या था? बिस्टन कार्बोनेरिया। अच्छा, अब आफ्टर जो है इंडस्ट्रियलाइजेशन की बात कर रहे हैं। आफ्टर इंडस्ट्रियलाइजेशन मतलब 1920, आफ्टर इंडस्ट्रियलाइजेशन का मतलब 1920 की बात हो रही है यहां पर, बात को समझेंगे। More dark winged moth present, क्यों? अब ये क्या है आपका प्री है, पॉल्यूशन में कभी भी लाइकेंस ग्रो करेंगे नहीं। अच्छा, लाइकेंस ग्रो करते नहीं तो क्या होगा, इस बात को समझो। जो डार्क कलर थे, है ना, पहले तो लाइकन था, लाइकन व्हाइट था और व्हाइट के ऊपर व्हाइट छिप गए, लेकिन अब क्या हुआ, डार्क कलर हुआ। इस कंसेप्ट को सीखो, इस कंसेप्ट को सीखो। डार्क कलर के ऊपर पॉल्यूशन ज्यादा आया, लाइकेंस चले गए ना, लाइकेंस तो चले गए, तो अब उसका बार्क दिखेगा, बार्क दिखेगा ब्लैक कलर का, डार्क ब्राउनिश कलर, और उसी के ऊपर डार्क ब्राउन कलर के मॉथ छिप जाएंगे। अब अगर इसके ऊपर व्हाइट आएगा ना, मान लो ये व्हाइट है, तो इसको बहुत आसानी से देखा जा सकता है, और देखा जा सकता है तो इसको खाया जा सकता है, इनकी पॉपुलेशन कम हो जाएगी, है ना। तो less white winged moth were developed और मोर डार्क आफ्टर इंडस्ट्रियलाइजेशन। क्वेश्चन पूछेंगे बिफोर इंडस्ट्रियलाइजेशन कौन से ज्यादा थे, क्वेश्चन पूछेंगे आफ्टर इंडस्ट्रियलाइजेशन कौन से ज्यादा थे। बिफोर इंडस्ट्रियलाइजेशन व्हाइट ज्यादा थे, आफ्टर इंडस्ट्रियलाइजेशन ब्लैक ज्यादा थे। ठीक, डन। चलो इसका रीजन समझेंगे यहां पर हम लोग, है ना, रीजन प्रॉपर फॉर्म में समझेंगे। ये लास्ट स्लाइड है ना, आ, हम लोग 74 है ना, यस 75 एंड 76। चलो डन। रीजन क्या है? बिफोर इंडस्ट्रियलाइजेशन व्हाइट लाइकन ने कवर कर लिया था, जिसकी वजह से उसका कलर कैसा हो गया था, बात को समझ पा रहे हैं, व्हाइट कलर का, ठीक। आफ्टर इंडस्ट्रियलाइजेशन, है ना, इस बात को समझे, यहां पर भी 75 लगा दें एक बार के लिए, है ना, प्रॉपर। तो इस बात को समझना है तुमको रीजन के फॉर्म में ना, प्रॉपर इसको रीजन के फॉर्म में यहां समझना है हमें। और दो तीन चीजों को समझें। द ट्री ट्रंक बिकम, है ना, द ट्री ट्रंक बिकम क्या, dark due to industrial smoke and soot, जिसकी वजह से लाइकन की ग्रोथ हुई ही नहीं। अच्छा, लाइकन की ग्रोथ नहीं हुई, अब उसकी लाइकन व्हाइट कलर का था तो उसकी वजह से व्हाइट विंग्ड मॉथ जो थे वो एक्सपोज्ड हो गए, तो प्रेडेटर ने उनको छोड़ा नहीं, आइडेंटिफाई कर लिया, अच्छा यहां पर इसको चलो खाते हैं। और डार्क विंग मॉथ बहुत आसानी से डार्क बैकग्राउंड में सर्वाइव कर गए। This is the reason. Question कल, कल को पूछ सकते हैं। और लास्ट में एंथ्रोपोजेनिक एक्शन का मतलब क्या होता है बच्चे? ये क्वेश्चन मैंने मॉर्निंग में पूछा भी था तुमसे। तो मैन मेड, एंथ्रोपोजेनिक का मतलब क्या होता है बच्चों? Man made action, very simple, बहुत आसान, बहुत आसान। तो मैन मेड एक्शन की वजह से क्या-क्या चीजें होती हैं मैन मेड एक्शन की वजह से? तो it is, uh, development of resistant variety in organism due to human action. क्या वर्ड यूज किया? Human action, that is anthropogenic action. और एग्जाम्पल में एक्सेसिव यूज ऑफ हर्बिसाइड्स, 75 में क्या चिपका दूं भाई? हर्बिसाइड्स, राइट, और साथ में एंटीबायोटिक्स, और 76 में ड्रग्स, 76 में क्या बच्चों? ड्रग्स। तो ये बात आपको याद हो जानी चाहिए बिल्कुल सिस्टमैटिक फॉर्म में। कल हम लोग थियरीज ऑफ बायोलॉजिकल Evolution की बात करेंगे। कल किसकी बात करेंगे? कल खत्म कर देंगे इसको, थियरीज ऑफ बायोलॉजिकल Evolution. इस टॉपिक से हम लोग आगे करेंगे, तो तुम पढ़कर आना, पहला काम। दूसरा काम, कल मॉर्निंग में 8:35 पर पूरे चैप्टर का एक फुल 2 घंटे का टेस्ट लूंगा, 2 आवर्स का। नीचे टेलीग्राम लिंक दे रखा है, या मुझे Unacademy पर फॉलो कर लो। Unacademy पर मेरा नाम Anurag Tiwari सर्च कर लेना। 2 घंटे का टेस्ट लूंगा मैं, 8:35 से पीएम लिखा मैंने, मॉर्निंग में, मॉर्निंग में 8:35 है ना, मॉर्निंग, डन। तो ये 8:35 पर टेस्ट होगा। प्रिपेयर करके आ जाओ Evolution चैप्टर को बेहतर तरीके से। और तुमको लगता है कि बायो अगर हो रही है, केमिस्ट्री फिजिक्स कैसे करें, या किसी भी चैप्टर में किसी भी चीजों में दिक्कत है, ज्वाइन दिस पहल बैच, परफेक्ट बैच है तुम्हारे लिए, सिस्टमैटिक बैच है। 21 तारीख से स्टार्ट हो रहा है, ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है बच्चों। और इस बैच में तुमको वो सब कुछ मिलेगा जो तुमने सोचा भी नहीं। 6 मंथ्स का Subscription प्लान ले लेंगे, 25,200 रुपीज का ये प्लान आपको, जरूरी नहीं सिर्फ यही बैच, इसके अलावा भी बहुत से टीचर्स, सबको आप एसेस कर सकते हो। कोड यूज कर लेंगे कौन सा, 87, this must be the code, है ना, ये तुम्हारा कोड होना चाहिए। 10% ऑफ मिल जाएगा। इसके अलावा भी तुमको कोई गाइडेंस चाहिए, कोई भी बुक चाहिए, एनीथिंग लाइक, है ना, कुछ भी, वो सारी चीजें मैं ऑटोमेटिकली अपने प्लस पर अपलोड करता रहता हूँ, बच्चों को कुछ कुछ चीजें देता रहता हूँ। आज तो बड़े अच्छे अच्छे मैंने जिम्नोस्पर्म के डायग्राम्स बच्चों को दिखाए थे, काफी मजा आया था आज के प्लस की क्लास में। मेरी मॉर्निंग की प्लस की क्लास 7:30 से होती है 8:30 तक, तो वहां आ सकते हो। अदरवाइज 8:30 से मैं 10:30 तक आपकी स्पेशल क्लासेस लूंगा, स्पेशल क्लासेस, राइट, तो वहां पर भी आ सकते हो। बातें समझ पा रहे हो? तो these are the possibilities. Code ये याद करेंगे और पॉसिबिलिटीज बनाकर रखो, क्योंकि everything is possible and everything is संभव। तो क्या लिखा हुआ है? सब कुछ संभव है, सब कुछ पॉसिबल है। लगना पड़ता है चीजों के लिए, चीजों के लिए पेशेंस रखना पड़ता है। और कल के लिए प्रिपेयर्ड रहो, सफल बैच और ये जो, आ, इसमें पॉसिबिलिटीज जो है ना, और ये हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं प्रॉपर संभव बैच को, है ना, प्रॉपर संभव बैच को स्टार्ट कर रहे हैं।
ट्वेंटी फिफ्थ अराउंड से हम लोग स्टार्ट करेंगे। बट अगर तुमको लगता है डाउट वगैरह भी चाहिए और तुमको लगता है कि टेस्ट सीरीज बहुत अच्छे से सिस्टमेटिक चले मेरी फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी तीनों की ही, तो ये top educators हैं, ये लोग top educators हैं, तुम इस पहल को ज्वाइन कर सकते हो। कल से ही स्टार्ट हो रहा है, मैं दोबारा बोल रहा हूँ, ठीक है। कोड ये वाला यूज कर लेंगे। लगे रहो, हार्डवर्क करते रहो। ये सब चीज़ें तो यूट्यूब पर हम लोग करा ही रहे हैं, बट एक कई बार चीज़ें होती है ना कि ज़रूरत पड़ती है हमें, तो प्लस मतलब ही होता है प्लस, ठीक है। तो चलो बाय बाय, गुड नाइट, और मिलते हैं कल फिर से मॉर्निंग में 8:35, अगर प्लस के हो तो मॉर्निंग में 7:30। बाय बच्चों, good night, good night, good night, good night, good night.